इस वीडियों में आपको बताने वाला हूँ कि आप Facebook में Story Archive वाले Option को किस तरह से Enable कर सकते हो लिटर Non कर सकते हो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने Facebook को Open करना है Facebook को Open करने के बाद अब आपको यहाँ पे इन 3 Lines पे क्लिक करना है 3 Lines पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे आपको सबसे उपर Setting वाले Option पे क्लिक करना है Setting वाले Option पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस होगा अब यहाँ पे आपको Simply Scroll Down करना है स्क्रॉल डाउन करने के बाद योर एक्टिविटी के अंदर आपको यहाँ पे एक उप्शन मिलेगा एक्टिविटी लॉग आपको सिंपिली एक्टिविटी लॉग वाले उप्शन पे क्लिक करना है एक्टिविटी लॉग वाल उप्शन पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस होगा अब यहाँ पे आपको सिंपली आर्काइब वाल उप्शन दिख रहा होगा आर्काइब पे क्लिक करना है आर्काइब पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस होगा यहाँ पे गाइस आपको आर्काइव इस्टोरी वाइल आप्शन पे क्लिक करना है आर्काइव इस्टोरी वाइल आप्शन पे क्लिक करने के बाद अब guys आपको जो यहाँ पे setting वाल आप्शन दिख रहा होगा तो guys अब आपको इस setting वाल आप्शन पे click करना है setting वाल आप्शन पे click करने के बाद अब guys आप जो यहाँ से story archive को जो है on कर सकते हो so guys वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करके जाना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को भी subscribe कर देना